हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं IG Tech channel और मैं आज आपको बताऊंगा how to sell gold in phonepe. जी हाँ दोस्तों, अगर आपने phonepe में से गोल्ड ख़रीदा हुआ है तो उसको किस तरीके से कैसे सेल करे, तो इस video में पूरा जो है डिटेल में समझाऊंगा और इसमें बताऊंगा कि आपको phonepe में का गोल्ड लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए। तो इस video को अंत तक देखिए, आपको जो है समझ में आ जाएगा कि गोल्ड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए और किस तरीके से phonepe में का गोल्ड किस तरीके से सेल करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। और अभी तक आपने हमारे IG Tech channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो लाल बटन आ रहा है उसको क्लिक मार के सब्सक्राइब जो है ज़रूर कर दीजिए। तो दोस्तों phonepe में सबसे पहले चले जाइए। phonepe में जाने के बाद में आपको जो है यहाँ पे वेल्थ करके जो है ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे यहाँ पे देखिए इंश्योरेंस के नीचे जो बाजू जो है वेल्थ करके जो है ऑप्शन मिल जाएगा। उसके अंदर आपको यहाँ पे 24 कैरेट गोल्ड करके जो है मिल जाएगा। तो आपको सिंपल इसको क्लिक करना है। मेरे पास गोल्ड मौजूद है, यहाँ पे देखिए गोल्ड यहाँ पे मौजूद है मेरे पास। एक हज़ार का मैंने गोल्ड लिया था और जो है उसकी रेट अब जो है एक हज़ार सोलह रुपये जो है हो चुकी है। तो मैंने एक हज़ार का लिया था, लेकिन उसमें तो जो मुझको थ्री परसेंट जी एस टी लगा था, तो थ्री परसेंट जी एस टी के हिसाब से मेरे थर्टी रुपीज़ जो है वहाँ पे कट हो चुके थे। और अभी मैं सेल करने जाऊँगा तो भी जो है मेरे थर्टी रुपीज़ कट हो जाएंगे। तो आपको यहाँ पे गोल्ड नहीं लेना है क्योंकि आपके थ्री परसेंट कट हो जाएंगे। यानी कि आपने सौ रुपये का गोल्ड अगर ख़रीद लिया तो आपके तीन रुपये कट हो जाएंगे और उसको सेल करने के बाद में भी आपको तीन रुपये कट हो जाएंगे। तो यानी कि आपके छः रुपये जो है यहाँ से कट हो जाएंगे। आपने gold buy and sell कर दिया तो भी जो है आपके छः रुपये कट हो जाएंगे अगर सौ रुपये का गोल्ड लेते हो तो। मैंने जो है हज़ार रुपये का लिया था तो तीस रुपये कट हो गए थे और मैंने वहीं पे होल्ड करके रख दिया उसको, यहीं पे होल्ड करके रख दिया और उसकी रेट जो है अब बढ़ चुकी है, एक हज़ार सोलह रुपये हो चुकी है। तो मेरे यहाँ पे एक यहाँ पे फिर से जो है मेरे तीस रुपये यानी कि तीन परसेंट जो है कट हो जाएंगे इसमें से। तो आपको जो है क्या करना है, यहाँ पे गोल्ड मत लीजिए। यहाँ पे गोल्ड लेने से आपके तीन परसेंट जो है जीएसटी काट दिए जाएंगे और आपका यहाँ पे नुकसान ही होगा। तो इसलिए यहाँ पे गोल्ड मत लीजिए। और यहाँ पे मैं किस तरीके से सेल करता हूँ वो जो है आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जाना पड़ेगा यहाँ पे नीचे जो है मैनेज your locker करके बता रहा है आपको, जो है सिंपल उस पर क्लिक कर दीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे देखिए आपका गोल्ड का जो ग्राम है यहाँ पे बता रहा है और जो है नीचे जो है उसकी वैल्यू बता रहा है आपकी कितने रुपये में जो है कितने रुपीज़ जो है उसको सेल करने के लिए, सेल करने के बाद में मिल जाएंगे। इसमें से जो है तीन परसेंट जो है कट हो जाएगा। तो और यहाँ पे नीचे सेल गोल्ड करके जो है यहाँ पे बता रहा है। तो आपको सिंपल क्या करना है, सेल पर क्लिक कर देना है। सेल पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे ऊपर जो है ग्राम बता रहा है कि कितने ग्राम का जो है आपने बना है। और यहाँ पे नीचे देखिए नाइन सेवेंटी एट रुपीज़ जो है मुझको मिल जाएंगे, यानी कि तीस रुपये जो है यहाँ से कट हो जाएंगे मेरे, तीन परसेंट जो है मेरे कट हो जाएंगे। तो यहाँ पे अमाउंट बना है या फिर जो है ग्राम जो है भा देना है। तो यहाँ पे अमाउंट भा दीजिए। यहाँ पे जितनी ऊपर जो है अमाउंट दिखाई दे रही है आपको जो है उसकी नीचे जो है अमाउंट उतनी ही पानी है। तो यहाँ पे मैं nine seven eight point nine eight करके जो है भा देता हूँ। तो यहाँ पे पूरी जो है अमाउंट यहाँ पे भा दीजिए इस तरीके से और यहाँ पे उसको सेल कर दीजिए। यहाँ पे ये, ये करता हूँ, यहाँ पे देखिए सेम अमाउंट जो है आ चुकी है। यहाँ पे नीचे जो है ग्राम भी जो है सेम आ चुका है और यहाँ पे सेल कर दीजिए, सिंपल सेल कर दीजिए और यहाँ पे सेल पर कंफर्म कर दीजिए। तो आपका गोल्ड जो है सेल हो जाएगा। आपके अकाउंट में जो है 48 आवर्स में जो है आपके अकाउंट में वो पैसे जो है आ जाएंगे। तीन परसेंट जो है जीएसटी काट लेते हैं वो लोग और जो है उसके बाद में आपका गोल्ड जो है सेल हो जाएगा और आपके बैंक अकाउंट में उसके अमाउंट आ जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए IG Tech channel.